नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Poojagharsansar में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी bachchedani ke muh khulne से पहले के कुछ ही घंटों या मिनटों पहले के कुछ ऐसे महत्वपूर्ण लक्षण जिससे कि अब आप समझ जाएंगे कि कुछ ही देर में आपका ओवरी से एक बाहर आने वाला है और आपका ओवुलेशन चालू होने वाला है। आप गर्भधारण के लिए इसी समय ट्राई करने वाली हैं। फ्रेंड्स, क्या होता है कि बहुत बार ओवुलेशन के symptoms या फिर ओवुलेशन के विषय में बहुत सारी महिलाओं को जानकारी नहीं होती है। जिनकी पीरियड रेगुलर होती है उनको तो ओवुलेशन symptoms को महसूस करने के बहुत सारे लक्षण दिखाई भी देते हैं, लेकिन फ्रेंड्स जिनकी पीरियड इनरेगुलर है, पीरियड में डिले हो जाता है, पीरियड बिल्कुल भी आपके समय पे नहीं आते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपके गर्भधारण के चांसेस भी कम होते हैं, आपको ओवुलेशन की कोई भी जानकारी भी नहीं होती है, ना ही लक्षण आपको दिखाई देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, मैं आपको ये बता दूं कि अगर ओवुलेशन के जस्ट पहले के कुछ symptoms आप महसूस कर लेती हैं, समझ लेती हैं, तो आपको ओवुलेशन के विषय में भी बहुत विस्तार से जानने की ज़रूरत नहीं है। बस वही राइट टाइम है और वही आपका बेस्ट टाइम होगा जब आपको कंसीवमेंट हो जाएगा। दोस्तों, ऐसा काफ़ी सारी महिलाओं को मैंने सजेस्ट किया है और उनको कंसीव भी हो गया है, इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा ताकि एग्जैक्ट आप पॉइंट टू पॉइंट बातों को समझ पाएँ, उसको ही आप ट्राई भी करें और उसी बिहाफ पे कंसीवमेंट हो जाएगा, 101% हो जाएगा। दोस्तों, तो चिंता करने वाली कोई भी बात नहीं है। इस वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है, सबसे पहले हम जरा यूट्रस के बारे में समझ लेते हैं। महिलाओं की रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जहाँ पे बच्चा जन्म लेता है, जहाँ पे बच्चे का 9 महीने तक भरण पोषण होता है, जहाँ पे आपका गर्भधारण का प्रक्रिया होता है, तो इसमें क्या होता है फ्रेंड्स कि आपका जो अंडाशय होता है वो दो होते हैं। आपकी जो बच्चेदानी होती है उसके दोनों राइट और लेफ्ट साइड दो अंडाशय होते हैं जिसमें स्त्री बीज बनना चालू होते हैं जिस दिन से आपकी डे वन पीरियड आती है। और ये हमेशा दोनों अंडाशय जो होते हैं वो अल्टरनेट बेसिस पे काम करते हैं। मतलब इस महीने अगर राइट ओवरी आपके काम कर रही है तो नेक्स्ट मंथ आपकी लेफ्ट ओवरी काम करेगी। तो इसी तरीके से दोनों ओवरीज जो होती हैं वो एक एक महीने स्किप करके काम करती हैं, लेकिन आपका एक बनने का प्रोसीजर हर महीने होता है फ्रेंड्स। अब जब आपका अंडा निकलता है आपके ओवरी से बाहर और उसके अलावा जो दो ट्यूब्स होती हैं जो इस दोनों ओवरीज को कनेक्ट करके रखती हैं, आपके cervix से भी और आपकी यूट्रस से भी। सो फ्रेंड्स, हम बेसिकली समझते हैं कि जो cervix आपका होता है उसका जो सबसे बाहरी भाग होता है वो होता है वजाइना का, ठीक है। वजाइना के जस्ट ऊपर आपका जो होता है bachchedani ka muh होता है जिसको हम cervix कहते हैं। और ये cervix जब ओपन होने लगता है आपको प्रेग्नेंट बनाने के प्रोसीजर के लिए, तो ये आपका ओवुलेशन से जस्ट पहले का फर्टाइल पीरियड के दौरान होता है। और इस दौरान महिलाओं के शरीर में तीन बदलाव बहुत ही महत्वपूर्णता से देखे जा सकते हैं, जिसमें कि सबसे पहला होता है फ्रेंड्स बिल्कुल पतला पानी के जैसा बिल्कुल पतला पानी के जैसा बहाव आपके निचले अंग से वजाइना से चालू हो जाता है दोस्तों। और ये ना गाढ़ा होता है, ना ट्रांसपेरेंट होता है, ना ही ये इलास्टिसिटी से भरा होता है, ना ही आप दो फिंगर्स में लेकर के देखेंगे तो स्ट्रेच करेगा। ये बिल्कुल पानी के जैसा होता है और आपको गरम गरम सा फील कराएगा। कभी भी आप वॉशरूम जाएंगे तब भी और नहीं जाएंगे तब भी आपको तरल पदार्थ महसूस जरूर होगा कि नीचे से निकल रहा है और ये बिल्कुल वाटरी होगा, पानी के फॉर्म में होगा। जो नेक्स्ट symptoms है वो होता है फ्रेंड्स cervix का पोजीशन। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल्स में जान लेते हैं। बहुत बार क्या होता है फ्रेंड्स कि cervix को कैसे examination करना है, एग्जामिन करके भी डॉक्टर आपको बता देते हैं कि आपका ओवुलेशन स्टार्ट होने वाला है। तो इस पे सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप उसको देख सकते हैं। आपने बहुत पसंद भी किया है उस वीडियो को। तो cervix का जो पोजीशन होता है वो थोड़ा हाई हो जाता है because of this कि जब सेल आएंगे तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा अंदर ढकेल करके आपके बच्चेदानी के अंदर पहुंचाना है उसको, इसलिए cervix जो है अपना पोजीशन चेंज करता है, थोड़ा ऊपर की ओर चला जाता है और ये cervix ऊपर जाने के साथ ही साथ सॉफ्ट हो जाता है, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा, नर्म हो जाएगा फ्रेंड्स, और यहाँ पे आपको पानी के जैसा फील होगा। तो जब आप cervix का पोजीशन फिंगर्स के द्वारा चेक करेंगे तो ये दो बातें आपको ज़रूर फील होंगी कि आपका cervix ऊपर की ओर है, यानी अंदर की ओर आपके जो फिंगर्स है वो डिप जा रहे हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको नर्म फील हो रहा है, बिल्कुल हार्डनेस आपको रूखा फील नहीं होगा। जो थर्ड symptoms है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, जो ओवुलेशन के जस्ट पहले दिखाई देते हैं। ये होता है महिलाओं का फिजिकल लिबिडो हाई होना। लिबिडो का मतलब होता है फ्रेंड्स कि बेसिकली महिलाओं को जो इंटरकोर्स करने का मन होता है वो कभी कभार बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये ओवुलेशन के दौरान ज़्यादा होता है। तो अगर आपको ऐसा अंदर से कुछ फील होने लगा है और वो पीरियड के दसवें दिन के बाद कभी भी महसूस हो सकता है, तो ये जो symptoms होते हैं ये आपके ओवुलेशन होने वाले हैं, इस प्रक्रिया को दर्शाते हैं और यही संभवतः आपकी गर्भधारण के सबसे अधिक चांस होने वाली है। दूसरी बात फ्रेंड्स कि इसके साथ कुछ और भी symptoms होते हैं, क्योंकि हर एक महिला के शरीर अलग अलग होती है, बनावट अलग होते हैं, हार्मोन का लेवल अलग अलग होता है, जिसकी वजह से फ्रेंड्स कुछ महिलाओं में जो है बेसिक symptoms भी दिखाई देते हैं, जैसे कि आपका बेजल बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाना, आपके शरीर का तापमान जो है one and two degree Fahrenheit increase हो जाना नॉर्मल डिग्री से। इसके अलावा फ्रेंड्स आपके लोअर एब्डोमिनल में नाभि के नीचे जस्ट राइट लेफ्ट कहीं पे भी क्रैम्पिंग सा फील होना, दर्द महसूस होना, आपके ब्रेस्ट में स्वेलिंग हो जाना, सोरनेस होना, टेंडरनेस होना, इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, सर में काफ़ी तेज़ दर्द होना कई सारी महिलाओं को होता है। तो ये जो सिम्टम्स होते हैं ये ओवुलेशन के होते हैं। कई सारी महिलाओं को ओवुलेशन में भी स्पॉटिंग होती है। आपको ऐसा लगता होगा कि इम्प्लांटेशन में स्पॉटिंग होती है, लेकिन फ्रेंड्स मैं ये बता दूं कि कई सारी महिलाओं को ओवुलेशन में भी ऐसी कुछ लक्षणें दिखाई देती हैं जो पॉइंट वन या टू परसेंट ऑफ फीमेल्स में होती हैं। तो आई रियली होप अब आप समझ गए होंगे कि आपका बेस्ट टाइम कब स्टार्ट होता है और ओवुलेशन से पहले के लक्षणों को आप ज़रूर ध्यान से महसूस करेंगे तो आप ओवुलेशन को भी समझ पाएंगे और जल्द से जल्द कंसीव करने के लिए ट्राई कर पाएंगे। ये सिम्टम्स आपको पीरियड के दसवें दिन से फील होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो मेक श्योर इस चीज़ों पे आप ज़रूर फोकस करिए। नेचुरल तरीके से कंसीवमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है महिलाओं के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर ओवुलेशन या आपकी पीरियड या फिर आपकी प्रेगनेंसी या फिर आपको प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है, इससे संबंधित आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो बहुत सारी आपको वीडियो प्लेलिस्ट पे मिल जाएगी मेरे चैनल के, या फिर आप POOJAGHARSANSAR Instagram की आईडी पे जुड़ करके मुझसे बातें कर सकती हैं। तो आई रियली होप ये वीडियो आपके लिए बेहद इंफॉर्मेटिव थी। Do like, share and subscribe my channel और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स। और इसी होप के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। फिर से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ एक इंटरेस्टिंग वीडियो में। सो फ्रेंड्स, अपना पूरा ख्याल रखिएगा। Take care guys, thanks for watching.